दोस्तों, गार्डनिंग करना पसंद तो है, पर नर्सरी से लाने के बाद थोड़े ही दिन में या तो प्लांट ख़राब हो जाता है या फिर उसकी ग्रोथ अच्छे से नहीं हो पाती और हमें लगता है कि गार्डनिंग हमारे बस की बात नहीं है। लेकिन ऐसा नहीं है, गार्डनिंग इतना कठिन नहीं है। तो आज मैं आप सबको ऐसी छः गलतियाँ बताने जा रही हूँ जो जाने अनजाने हम अपने पौधों के साथ करते हैं। तो वीडियो पूरा देखेगा, आपको बहुत काम आएगा। तो हेलो फ्रेंड्स, मैं रश्मि स्वागत करती हूँ आप सबका Nirmay's garden में। तो जो सबसे पहला कारण है वो है मिट्टी। हम प्लांट को जो मिट्टी देते हैं वो मिट्टी अगर उसके रिक्वायरमेंट के मुताबिक नहीं होगी तो प्लांट अच्छे से ग्रो नहीं होगा। सबसे पहली चीज़ जो किसी भी पौधे को चाहिए वो है मिट्टी। ज़्यादातर सभी पौधों को वेल ड्रेन मिट्टी चाहिए कि जब हम उसमें पानी डालें तो वो मिट्टी में रुके नहीं, नीचे से वो ड्रेन हो जाए, क्योंकि पौधों को मॉइस्चर पसंद होता है, ना कि मिट्टी में रुका हुआ पानी। अगर मिट्टी में पानी ज़्यादा देर तक रुका रहेगा तो पौधों की जड़ें गलने लगेगी और पौधा खराब हो जाएगा। तो ऐसी वेल ड्रेन मिट्टी बनाने के लिए हमें 30% सॉइल के साथ 30% रिवर सैंड और 30% वर्मी कंपोस्ट या फिर गोबर की खाद मिला है और बाकी जो 10% बचता है उसमें आप राइस हस्क मिला सकते हैं, नीम खली है, बोन मिल है, ईंट के छोटे-छोटे टुकड़े या फिर कोयले के छोटे-छोटे टुकड़े भी मिला सकते हैं। इससे मिट्टी में नमी भी बनी रहेगी और मिट्टी में एयर पॉकेट्स भी बनेंगे, तो एरेशन अच्छा होगा और पानी भी तुरंत निकल जाएगा। फिर दूसरा कारण है पॉट सिलेक्शन। अगर पौधा लगाते वक्त आप सही साइज़ के पॉट में नहीं लगाओगे तो इस कंडीशन में भी पौधों की ग्रोथ अच्छे से नहीं होगी। जब हम नर्सरी से कोई पौधा लाते हैं तो वो बहुत छोटा होता है। अगर पौधा छोटा सा ही है तो उसे छोटे पॉट में ही लगाए, ना कि बहुत बड़े गमले में लगाए। फिर कुछ ऐसे भी प्लांट होते हैं जिसकी ग्रोथ बहुत ही स्लो होती है, तो उसे भी आपको छोटे पॉट में ही लगाना चाहिए। और जिस प्लांट की ग्रोथ फास्ट होती है तो उसे आप बड़े पॉट में लगा सकते हो। अगर स्लो ग्रोथ वाले प्लांट को आप बड़े पॉट में लगाओगे तो ज़्यादा मिट्टी की वजह से पानी भी हम ज़्यादा देंगे और इस स्थिति में पौधा ख़राब हो जाएगा। वैसे तो मिट्टी का पॉट सभी प्लांट्स के लिए बेस्ट होता है, लेकिन अगर मिट्टी का प्लांट नहीं है तो आप प्लास्टिक के पॉट में भी लगा सकते हो या फिर सीमेंट के पॉट में। अगर प्लास्टिक के पॉट में लगा रहे हो तो उसके सारे होल ओपन होने चाहिए, क्योंकि प्लास्टिक के पॉट में पानी सूखने में ज़्यादा टाइम लगता है। तो हमेशा आप छोटे प्लांट को छोटे पॉट में और बड़े प्लांट को बड़े पॉट में ही लगाएं। तीसरी गलती जो ज़्यादातर लोग करते हैं वो है प्लांट को मिट्टी में बहुत अंदर दबा देना। हमें प्लांट्स को बहुत अंदर नहीं दबाना है मिट्टी में, थोड़ा ऊपर की तरफ उठा के रखना है ताकि प्लांट की जड़ों को हवा मिल सके, खासकर जब पौधा लाल मिट्टी में लगा हुआ हो।
तो अगर हमने पौधे में से लाल मिट्टी नहीं हटाई है तो लाल मिट्टी वाले पौधे को हमें हमेशा थोड़ा ऊपर उठा के रखना चाहिए, ताकि जब हम उसमें पानी डालेंगे तो लाल मिट्टी इतनी जल्दी पानी सोख नहीं करती है। तो जो साइड में मिट्टी होगी वो गीली हो जाएगी, लेकिन जो जड़ों के पास जो मिट्टी है वो सूखी की सूखी रह जाएगी। तो उसकी वजह से हमारे प्लांट की ग्रोथ अच्छी नहीं होगी या फिर हमारा प्लांट ख़राब हो जाएगा। और ये काम आप अपने सीजनल प्लांट के साथ मत कीजिए, जो भी आपके पेरिनियल प्लांट है और जिसकी जड़ें मजबूत है उसी प्लांट को आप मिट्टी में थोड़ा सा उठा के रखिए। फिर जो चौथा रीज़न है वो है पौधों की प्लेसमेंट। आपने पौधों को कहाँ रखा है उससे भी प्लांट की ग्रोथ पे असर पड़ता है। अगर किसी प्लांट को पाँच से छः घंटे की धूप चाहिए और आपने उसे एक घंटा धूप मिले उस जगह पे रखा है तो वो प्लांट सही से नहीं चलेगा। तो जिस पौधे को फुल सनलाइट चाहिए उसे आप उसी जगह पर रखिए जहाँ पे सुबह से उस पर धूप पड़े, तो बारह एक बजे तक वो अपनी रिक्वायरमेंट पूरी कर लेगा, क्योंकि इसी वक्त प्लांट फोटोसिंथेसिस अच्छी तरह से करता है और अपना खाना बनाता है। उसी तरह से जो सेमी शेड में रहने वाले पौधे होते हैं उसे आप एक से दो घंटे की धूप दीजिए। फिर जो आप घर में रखते हो पौधे तो आप हफ्ते में उसे एक बार धूप दिखा दीजिए एक से दो घंटे की, तो भी वो बहुत अच्छे से प्लांट ग्रो करेगा। तो अपने पौधों की रिक्वायरमेंट जान के आप अपने पौधों को प्लेस करेंगे तो वो बहुत अच्छी तरह से ग्रो करेंगे। फिर जो पांचवी गलती हम करते हैं वो है अपने प्लांट को फर्टिलाइज़ करना, क्योंकि जब हम पॉट में गार्डनिंग करते हैं तो उसकी मिट्टी होती है वो सीमित होती है, तो हमें उसे बार-बार फर्टिलाइज़ करना पड़ता है। लेकिन कभी-कभी क्या होता है कि हम प्लांट्स की रिक्वायरमेंट जाने बिना ही उसमें फर्टिलाइज़र देते रहते हैं। इसकी वजह से भी एक्सेसिव फर्टिलाइज़र होने की वजह से भी हमारे प्लांट्स ख़राब हो जाते हैं। साल में दो महीने ऐसे होते हैं जिस जहाँ पे हम अपने सारे प्लांट्स को फर्टिलाइज़ कर सकते हैं। एक तो है फरवरी का महीना और दूसरा है अक्टूबर का महीना। जैसे ये मेरे सारे इंडोर प्लांट्स हैं तो इसमें मैं सिर्फ फरवरी में और अक्टूबर में साल में दो ही बार मैं फर्टिलाइज़र देती हूँ। जबकि कुछ पौधे होते हैं वो हैवी फीडर होते हैं, जैसे गुलाब हो गया, मोगरा है, हिबिस्कस है, ये सारे पौधे हैवी फीडर होते हैं तो उसे बार-बार हमें फर्टिलाइज़ करना पड़ता है। तो हम फरवरी में और अक्टूबर में तो इसमें फर्टिलाइज़र डालते हैं, उसके अलावा हर महीने उसमें कोई ना कोई liquid fertilizer है या फिर सॉलिड फर्टिलाइज़र कोई भी आप डाल सकते हो, तो उसे हर महीने फर्टिलाइज़ करना पड़ता है। जबकि इंडोर प्लांट है वो इतने हैवी फीडर नहीं होते, उसे इतनी फर्टिलाइज़र की ज़रूरत नहीं होती है।
तो आप उसे साल में दो बार भी फर्टिलाइज़ करोगे तो वो अच्छे से चलेंगे। लेकिन ज़्यादा अच्छी ग्रोथ के लिए कभी-कभी हम केमिकल फर्टिलाइज़र डालते हैं, तो अगर वो ज़्यादा हो गया तो हमारे प्लांट ख़राब हो जाते हैं। तो केमिकल फर्टिलाइज़र हमें बहुत ही कम मात्रा में यूज़ करना चाहिए। और जो आखिरी गलती है वो है प्लांट की रिपोर्टिंग। जब हम नर्सरी से कोई भी प्लांट लेके आते हैं तो हमें हमेशा उसे थोड़े दिन के लिए अपने यहाँ गार्डन में अपने पौधों के साथ उसे रखना चाहिए, ना कि लाके तुरंत ही उसे रिपोर्ट कर देना चाहिए। क्योंकि जब हम नर्सरी से लाते हैं तो वो प्लांट शॉक में आ जाता है, तो हमारे यहाँ पे हमारे गार्डन के एनवायरनमेंट में उसे ढलने में थोड़ा वक्त लगता है। तो आप हफ्ते दस दिन तक अपने प्लांट को अपने गार्डन में ऐसे ही रखिए और उसके बाद आपने उसे रिपोर्ट करना है। तो ये छः मिस्टेक थी जिसे करने से हमारे प्लांट ख़राब हो जाते हैं। तो ये छः जो गलतियाँ हैं उसे सुधार के हम अपने प्लांट को बहुत अच्छी तरह से अपने गार्डन में ग्रो कर सकते हैं। तो उम्मीद है आप सबको वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया है तो लाइक, कमेंट, शेयर कीजिए और अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो बेल आइकन प्रेस करके सब्सक्राइब भी कर लीजिए। Thank you.